हालो बच्चियों, इस एपीसोड विच तुसी परिमे संख्या, परिमे संख्यावाणू दशमलव रूफ विच दर्सोना पाव, परिमे संख्या नू 6. रूफ जा 7. दर्सोन बारे सिख ओगे, आव हुन शुरू कार दे हाँ परिमे संख्या एक परिमे संख्या ओ संख्या हुँदी है जिसनू P बटा क्यो दे रूप विच लिख्या जा सकता हुवे चिते P अते क्यो दो में संपूरन संख्या मा हुँद आते क्यो 0 दे बराबर ना हुवे परिमेश संख्या मादा दशमलव रूप शान्थ दशमलव रूप पाव टर्मिनेटिंग डेसिमल एक परिमेश संख्या जेस विच दशमलव रूप दी आखरी हद पागविदी दे अंकाते खतम हो जान्दी है जा कुछ पगाविच पूरी तरह खतम हो जान दी है, शान्थ दिशमलव रूप अख्मोंदा है, उदारन बज्जों, तिन बटा चार बराबर सीरो, दिशमलव सत पांच विच, 0.75 परिमेश संख्या तिन बटा चार दा, शान्थ दिशमलव जाने टर्मिनेटिंग डेसिमल इस विच परिमेश संख्या तिन बटा चार दे, दिशमलव रूप 0.75 दी आखरी हद, पांच दे पूरी तरह खतम हो जान दी है, इस तरह ऐ परिमेश संख्या तिन बटा चार दा, शान्थ दिशमलव पाब टर्मिनेटिंग डेसिमल रूप है, अ शान्थ दिशमलव आखरी हद, पागविदी दे अंकांते खतम नहीं हों दी, अशान्थ दशमलव रूप खोंदा है, उदारन बज्जों, वाई बटा साथ बराबर 3.14159 दोतों लेके अगे तक, विच 3.14159 दोतों अगे तक, परिमेश संख्या वाई बटा साथ दा, अशान्थ दशमलव प इस विच परिमेश संख्या वाई बटा साथ दा, दशमलव रूप, 3.14159 दोतों लेके अगे तक, दी आखरी हद, पागविदी द्वारा खतम नहीं हो रही है, इसलिए अशान्थ दशमलव रूप है, अशान्थ दोरादे दशमलव रूप, नोन टर्मिनेटिंग डेसिमल, एक परिमेश संख्या जेस विच दशमलव रूप विच, दशमलव तो अगे बाले सारे अंक, पेर तुबारा दोराण, अते इसे तरह अगे दोराण, ता इस तरह दे दशमलव रूप नू अशान्थ दोरादे दशमलव रूप केहा जान्दा है, उदारन इक पटा तिन पराबर 0.9, 3, 3, 3 तो लेके अगे तक, परिमेश संख्या एक पटा तिन्दा अशान्द दिशमलव पाव नोन टर्मिनेतिंग देसिमल रूप है, इस विच परिमेश संख्या एक पटा तिन्दा दिशमलव रूप, 0.10, 3, 3, 3 तो अगे तक, ती आखरी हद पाग भी दीदे अंकांते खतम नहीं हो रही है इसलिए ए अशांत दिशमलव रूप है इसनू दोरान वाले अंकांते बार लगा के दर्साया जानदा है जिमें की एक पटा तिन बराबर 0.3 तिन तिन तों लेके अगे तक इस विज अंक तिन दोरा रहा है ता ए बराबर 0.3 तिन उपर बार इस तरह हर एक परिमें संख्यानू असी बाकी पिनादी तरह दशमलव रूप विज दर्सा साकती है अति कैसाकती है कि पिन शांत दशमलव रूप पाव टर्मिनेटिंग डेसिमल जा अशांत दशमलव रूप पाव नोन टर्मिनेटिंग डेसिमल विज दर्साई जा सकती है हुन तक तो सी परिमें संख्या परिमें संख्यावानू दशमलव रूप विज दर्साउन बारे सिख्या है आओ हुन एस ते अदारत कुजुदारना नूं हाल करिए आओ हुने को अरुदारन विख्ये परिमें संख्या सोलां बटा पांचनू दशमलव रूप विज लिखो नाल ही दसों के इस ता शांत या अशांत दशमलव रूप की है हल तित्ती परिमें संख्या बराबर है सोलां पटा पांच हुनेस्टों दशमलव रूप विज लिखनले असी पार पिदी दी वर्तों करांगे ता एत्ती 18 ृप पाज वज ओ अते पांच नूँ पाजक वज ओ लवांगे उनसी 5 ता अजेहा गुणां पता करांगे जोकि 16 ते बराबर जा इस नालों छोटा होए ता जेकर 5 नू ते 13 गुणा करिए ता असी पंद्रां प्राप्त कर दें जोकि 16 नालों छोटा है, ता एथे 16 वीच्चों पंदा कटाउं ते असी बाकी एक प्राप्त करांगे, उने थे प्राप्त बाकी पाव एक पांच नालों छोटा है, ता एसली, असी एथे 5 विच तशमलव लगाके, इसते सज्जे पासे 0 लिखांगे, अते नाल ही असी पागफल विच भी तशमलव लगावांगे, हुने सीरो नू असी बाकी दे सज्जे पासे लिखांगे, संख्या 10 प्राप्त करांगे, जोकी पाजक 5 नालों बड़ी है, हुने थे असी पांचता अजीहा गुणाग पता करांगे, जोकी 10 ते बराबर चाइस नालों छोटा हुए, ता इथे असी 5 नू दो नाल गुणा करनते 10 प्राप्त कर दे हां, अते पागफल विच असी दशमलव तो बाद 2 लिखांगे, उन्हे थे 10 विच असी प्राप्त कर दे हां, ता इथे साडे कोल बाकी 0 पाज़ता है, नाल ही असी पागफल वज़ों तिन दशमलव तो प्राप्त कर दे हां, एच री, एथे असी सोडां बटा पांच नू, एच लिख साकती हां, ए बराबर तिन दशमलव तो दे, जो कि एश दा दशमलव रूप है, उन्हे थे प्राप्त दशमलव अंक दो ते खतम हो जानदा है, ता एथे शान्त, दशमलव रूप है, जो कि एशी पता करना सी, आओ हुन अगलावदा अन्विखे, परिमे संख्या चार बटा नौनू, दशमलव रूप विच लिखो, नाल ही, दसो के इस दा शान्त जा अशान्त शमलव रूप की है, हल, सानू, दिती परिमे संख्या, चार बटा नौ दे पराबर है, पुण आपता करना लए कि इस दा शान्त शमलव रूप की है, असी पाग पी दी दी वर्टों करती है, पाब एथे असी चार दी पाग नौ नाल करांगे, ता जो असी इस नौ दशमलव रूप विच पदल सकी है, ता इसली असी चार नौ पाज दी थाते, अते नौ नौ पाज दी थाते लिखते हैं, उन असी चार दी पाग नौ नाल कर दी है, ता इसली असी नौ दा अजेहा गुणांग पता करांगे, जो कि चार दे बराबर जाए इस नालों छोटा होए, पर नौ दा अजेहा कोई गुणांग नहीं है, क्योंकि चार नौ नालों छोटा है, ता इसली असी पहला नौ दी गुणा जीरो नाल कर दे हैं, ता जो असी जीरो प्राप्ट कर दे हैं, उन चार विच्चों जीरो कटाउन ते, असी चार प्राप्ट कर दे हैं, नो दा अजेहा गुनान पता कार दे हाँ जो कि चाली दे बराबर जा इस नाणों छोटा हुए ता असी नो नू चार नाल गुना कर दे हाँ ता असी इथे चत्ती प्राप्त करांगे नाल ही असी पाकफल विच दशमलग तो बाद अंक चार लिखते हाँ हुन चाली विचों छत्ती कटांगे असी चार प्राप्त कर दे हाँ हुन असी फिर पाज विच दशमलग तो बाद जीरो तो बाद एक खोर जीरो लगाँ दे हाँ जेसनों असी बाकी दे सजयेब आसे लिखांते मुळ संख्या 40 प्राप्त कर दे हाँ पिर असी नोदा गुणाग पता कर दे हाँ जोकी 40 दे बराबर जाएंस नालो छोटा होँ वे इसली असी मुड अस नू 4 नाल गुणा करके 6 थी प्राप्त कर दे हाँ अते पागफल वीच तशमलव तो बाद अंक चार तो बाद एक खोर अंक चार लगौँदी हाँ, हुण चाली वीचों चत्थी कटाउं ते असी फिर चार प्राप्त कार दे हाँ, हुण अगां फिर असी एथे एक खोर 0 लगौँदी हाँ, जिसनु बाकी दे नाल सझ्जे पास से लिखके असी मुढ संख्या चाली प्राप्त कर दें हाँ ता 80 अगा नोदा अजिहा गुनान पता कर दें हा जो कि चाली दे बराबर जैस नालों छोटा हुए जो की चति है ता यह थे असी पागफल विच सज़े पासे एक खोर अंक चार लगाँदे हां आते एथे चति लखते हैं हुझ चाली विच्चों चति कटाउं ते असी बाकी चार प्राप्त कर दी हां तो असी पाज विच एक खोर जीरो लगाँदे हां जिसनों असी प्राप्त बाकी दे सजय पासे लिखके संख्याद चाली प्राप्त करदी हां तो यथे यझी नो दा अजहा गुनाक पता करदी हां जो कि चाली दे ब्राबर 20 नालों छोटा होए इसलिए असी नो दी गुना चार नाल करदी हां अते पागफल विच एक खोर अंक 4 सर्जे पासे इंच लिखती है अते एथे चती लिखती है उन चाली बिच्चों चती कर टौन ते असी बाकी 4 प्राप्त कर दे है ता इते असी वेख्या है कि असी हर वार बाकी 4 प्राप्त कर दे है अते पागफल विच भी दशमलव तो बा अंक दोरांदा प्राप्त करांगे ता इसनों असी इंच लिख सकती हैं कि यह 0.4444 तो लेके अगे तक साड़ा पाउपल है अते जेकर असी इसे तरह पाउप कर दे रहें ता असी हर वार बागी 4 प्राप्त कर दी हैं पाव एथे इस परिमे संख्या दा ना खतम होन वाला पाव अशांत दोरांदा दिशमलव रूख है ता इथे असी पागफल पराबर 0.44444 तो लेके अगे तक प्राप्त कीता है जिसनों असी इंच भी लिखते हैं एव बराबर 0.4 उपर बार एथे बारतों पाव एथे अम चार दोरा रहा है अते साधे कोल हर बार बाकी चार बाचता है ता इसलिए तित्ती परिमे संख्या चार बटा नो ले इसता दशमलव रूख प्राबर है 0.4 चार उपर बार उन्हें थे बारतों पाव एथे अंग चार दोरा रहा है अते इसलिए असी कह सागती हैं कि दित्ती परिमे संख्या दा अशांत दोरांदा दशमलव रूख है ता इसलिए दित्ती परिमे संख्या चार बटा नो पराबर 0.4 उपर बार जोकि इस दा अशांत दोरांदा दशमलव रूख है जोकि यसी पता करना से आ ISS अगला दारण में कित्तीं जोकि यसी पताल पराबर जोकि इस दोरा रूख है आओ, हुन ऐस्ते अदारत कुछ हो रुदार्नानू हाल करिये। आओ, हुन अगला रुदार्न में किये। बाई बटा साथ नू दशमलव रुपविज दर्साओ। हाल एथे। तिती परिमे संख्या। पराबर है बाई बटा साथ नू दशमलव रुपविज दर्सों ले असी पागविदी दी वर्तों करांगे। पाव एथे बाई नू असी पाज वजो अते सत नू पाजक वजो लमांगे। ता एथे असी साथ अजेहा गुनाज पता करांगे जोकी बाई दे बराबर जा इस नालों छोटा होवे। ता एथे बाई विचों एक की कटांगे असी एक प्राप्त करांगे। उनगा पार करनली साथे कोल प्राप्त पाकी पाजक साथ नालों छोटा है। इसलिए असी पाच विच तशमलब लगाके एक सीरो लगांगे। इसनों असी बागी दे सज्जे पासे लिखंते संख्या दास प्राप्त करांगे। इसे तरह असी पागफल विच भी तशमलब लगांगे। असी साथ दा जिहा कुनाग पता करांगे, जोकी बासते बराबर जा इस नालों छोटा होजे ता इसली असी साथ नू एक नाल कुणा करांगे असी संख्या साथ प्राप्त करांगे जो कि दास नालों छोटी है ता असी नाल ही पागफल विच तशमलवतो बाद सजेपा से एक लिखांगे उन दास विच्चों साथ कटा उनते साथे कुल बाकी तिन बाचता है जो कि पाजक साथ नालों छोटा है ता इसली असी पाज विच एक होर जीरो लिखांगे जेसनू बाकी दे सजेपा से लिखनते असी संख्या ती प्राप्त करांगे ता अगा असी साथ अजीहा गुनांग पता करांगे जो कि ती ते बराबर जा इस नालों छोटा हुए एसली असी साथ नू चार नाल गुना करांगे ता इसली असी संख्या अठाई प्राप्त करांगे नाल ही पागफल विच दशमलवतो बात असी चार लिखांगे उन ती विच्छों अठाई कटौन ते साढे कोल बाकी दो बाजता है उन अगा पाग करनी एथी ए संख्या दो पाजक साथ नालों छोटी है एसली असी पाज विच एक होर सिफर पावजीरो लगावांगे एसनू पागी दे सजे पासी लिखन के असी संख्या वी प्राप्त करांगे अगा असी साथ अजिहा गुना पता करांगे जो की वी दे बराबर जा इस नालों छोटा होवे एसली असी साथ नू दो नाल गुना करांगे ता एथी साथ नू दो नाल गुना करनते असी चोदा काप कर दें है नाल ही पागफल विच सज्जे पासे असी दो चारतो बाद लिखांगे उन्हें थे वी विच्चों चोदा कटाउं ते साड़े कोल बाकी 6 पाज़ता है उन्हें गाच चे पाजक साथ नालों चोटा है इसलिए असी पाज विच एक होर सिफर लगावांगे जिसनू बाकी दे सज्जे पासे लिखनते असी संख्या 60 प्राप्त कराँगे ता अगाच असी साथ जेहा गुणार पता कराँगे जोकी साथते प्राबर जा इस नालों चोटा होवे इसलिए असी साथ नू आठ नाल गुणा कराँगे सतनू आठ नाल गुना करनते असी चपंजा प्राप्त कर रहाँ जो कि सत नालों चोटा है डाल ही पागफल विच असी अठ दो तो बाद लिखांगे उन सत विच्चों चपंजा कटाउं ते साडे कोल बाकी चार बाचता है जो कि पाजक सत नालों चोटा है एसलिए असी पाज विच एक खोर 0 लवांगे जिसनू बाकी दे नाल सज्जे पासे लिखनते असी संख्या चाली प्राप्त करांगे हुन असी साथ दा जेहा गुनाग पता करांगे जो की चाली दे बराबर जा इस नालोग छोटा हुए एसलिए असी साथ नू पांच नाल गुना करांगे साथ ती पांच नाल गुना करनते असी पैंत प्राप करांगे जो की चाली नालोग छोटा है दाल ही असी पागफल विच पांच आटो बाद लिखांगे हुन अगा चाली विच्चों पैंती कटाउं ते साड़े कोल बाकी पांच पाजता है जो की पाजक सत नालों छोटा है एसली पाजवेच सज्जे पासे 0 लिखनते अते एसनू प्राप्त बाकी दे सज्जे पासे लिखनते असी संख्या पंजाब कर दे हां ता असी साथ अजेहा गुणांग पता करांगे जो की पंजादे बराबर जा इस नालों छोटा हुबे ता एसली असी साथ नूँ साथ नाल गुणा करांगे सत नूं सत नाल गुना करंते असी उननजा प्राप्त करांगे जो कि पंजा नालों छोटी संख्या है ता इथे असी सत पंज तों बाद लिखांगे हुन पंजा विच्चों उननजा कटांते असी एक प्राप्त कर दे हां जो कि पाजक सत नालों छोटा है एसली 85 बिच एक खोर 0 लगाँ दे हां जिसनू बाकी दे सजेपा से लिखनते असी संख्या 10 प्राप्त करांगे हुन एथे असी 7 जिहा गुनांग पता करांगे जोकी 10 दे बराबर जा इस नालों छोटा होवे ता एसली 87 नू 1 नाल कुना करांगे सत नू 1 नाल गुना करनते 87 प्राप्त करांगे जोकी 10 नालों छोटी संख्या है नाल ही असी पागफल विच सत तो बाद 1 लिखांगे हुन 10 विचों सत कटांते साधे कोल बाकी तिन बाज़ता है जोकी पाजक सत नालों छोटा है एसली असी पाज विच एक खोर 0 लिखांगे जेसनू प्राप्त पाकी दे सज्जेपा से लिखांते असी संख्या ती प्राप्त करांगे जोकी ती दे बराबर जा इस नालों छोटा होवे एसली असी साथ नू चार नाल गुणा करते है साथ ती चार नाल गुणा करनते असी अठाई प्राप्त करांगे जोकी ती नालों छोटी संख्या है नाल ही असी पागफल विच्चों एक तों बाद चार नू लिखांगे हुन ती विच्चों अठाई कटौं ते असी दो प्राप्त करांगे जोकी पाजक साथ नालों छोटा है इसलिए असी 5 विच एक घोर 0 लबाँगे जिसनु असी प्राप्च बाकी दे संजिपा से लिखनते संख्या भी प्राप्च करांगे ता हुन असी 7 गुनांक बता करांगे चोकी वी दे बराबर जा इस नालोंग छोटा होए ता इसलिए असी सत नू दो नाल गुना करांगे सत नू दो नाल गुना करनते असी एते चोदा प्राप्त करांगे जोकी वी नानो छोटी संख्या है अते असी पागपल बिच दो नू चारतो बात सज्जिपा से लिखांगे उन वी विच्चों चोदा कटाउं ते साडे कोल बाकी छे बाज़ता है जो की पाज़क साथ नालों चोटी संख्या है इसली 85 विच एक खोर 0 लिखांगे जेसनू प्राप्ट बाकी दे सजेपास से लिखनते 80 संख्या 60 प्राप्ट करांगे फुर असी साथ अजेह गुणांग पता करांगे जो की साथ ते बराबर जा इस नालों चोटा होए ता इसली 87 नू 8 नाल गुणा करांगे 7 नाल गुणा करांगे जो की 64 चोटी संख्या है नाल ही असी पाकफल विच आठ नू 2 तों बात सजेपास से लिखांगे हुन साथ विच्चों चपंजा कटों ते साडे कोल बाकी चार बाचता है जो की पाजक साथ नालों चोटा है एसली 85 विच एक होर 0 लिखांगे जिसनू प्राप्ट बाकी दे सजेपास से लिखांगे असी संख्या चाली प्राप्ट करांगे हुन असी साथ अजेहा गुणाग पता करांगे जो की चाली दे बराबर जा इस नालों चोटा होवे ता इसली असी साथ नू 5 नाल गुणा करांगे सत नूं पांच नाल गुना करनते असी पैंती प्राप्त करांगे जो कि चाली नालों छोटी संख्या है नाल ही असी पागफल विच पांच नूं अट तो बात सज्जे पास से इंज लिखांगे हुन चाली विच्जों पैंती कटांते असी पंच प्राप्त करांगे जो की पाजक सत नालों छोटा है एसलिए असी पाज विज सजे पासे एक होर 0 लवांगे जिसनों प्राप्त बाकी दे सजे पासे लिखन दे असी संख्या पंजा प्राप्त करांगे उनसी सात्ता अजेहा गुनांग पता करांगे जोकी पंजा दे बराबर जा इस नालों छोटा होवे ता इसली असी सात्नू सात्नाल गुना करांगे सात्नू सात्नाल गुना करनते असी उनंजा प्राप्त करांगे जोकी पंजा नालों छोटी संख्या है नाल ही असी पागफल विच सत नू पांचतों बाद सज्जे पासे इंच लिखांगे उन पंजाब विच्चों उनजा कटों थे असी बाकी एक प्राप्त करांगे जो की पाजक सत नालों चोटा है ता इसलिए असी पाज विच एक होर जीरो लवांगे जिसनू प्राप्त वाकी दे सज्जे पासे लिखांते असी संख्या दस प्राप्त करांगे उन असी साथ अजिहा गुणांग पता करांगे जो की दस ते बराबर जा इस नालों चोटा होए एसलिए असी साथ नू इक नाल गुणा करांगे सत नू इक नाल गुना करंते असी सब प्राप्त करांगे जो की दस नालों छोटी संख्या है नाल ही असी एक नू सात तो बार पार पल विच सजे पासे इंच लिखांगे उनगां दस विचों साथ कटांते साड़े कोल बाकी तेन बाचता है ता इते असी वेखते हैं कि असी फिर ओही करम प्राप्त कर दी हैं जिमे कि असी पहला दो बार कर चुकी हैं पाब इते पागफल विच करंबार अंक 1, 4, 2, 8, 5, 7 दो रा रहे हैं पाब ए अंकांदे जोडे करंबार दो रा रहे हैं ता एक्षे असी तिन बाकी वज्जों प्राप्त कर दी हाँ अते पागफल बराबर तिन तशमलव एक चार तो अट पंच सत एक चार तो अट पंच सत तो अट पंच सत एक तो लेके अगे तक प्राप्त कर दी हां हुँ जीवें की एथे अंकांदे चोड़े एक चार तो अट पंच सत तो रा रही हां ता एक ना खतम होन वाड़ा तिशमलव है एसली एथे असी कैस सागती हां असी परिमेश संख्या बाई बटा सत नू एंच लिख सागती हां ए बराबर तिन दिशमलव एक चार तो अट पंच सत एक चार तो अट पंच सत एक तो लेके अगे तक नाल ही इसनु एंच लिखांगे ए बराबर तिन तशमलव एक चार तो अठ पंज सत इथे एक चार तो अठ पंज अते सत उपर असी इस तरह बार लगा सकते हैं इथे बार तो पाव करमवार ए अंकांदे जोड़े तोरा रहे हैं ता इथे तित्ती परिमे संख्या बाई बट सात्द हा तशमलव रूप पराबर तिन दशमलव 171857 142857 एक तो रहर गके अगर तक पाव 30 दशमलव 162857 इथे 142857 उपर बार बजों लिख सकते हैं चो कि इस्ता अश्चान तोरॉंदा तश्चमलव रूप है चोकी ऐसी पता करना से इस एपिसोड विच तो सी परिमे संख्या परिमे संख्यावानू दश्चमलव रूप विच दर्सोना पाव परिमे संख्यानू शांद दश्चमलव रूप जा अशांद दश्चमलव रूप विच दर्सोन बारे सिख्या है उमीद कारदा हां तो अनु एपिसोड पूरी तरह समझा गया हो